में देmbar रेंज रेंज़ के अरस्टानल आपका स्वाहन में डिका अंधा को लास्ट वीडियो में दिखा थाकि मास्क लागा के कैसे बनाते छी इस वहला मास्क दिखा था मैंने माष्टिक लागा 22220 मैं इस वीडियो में आपको बताती हूँ कि मास्क कप्डे का ही पर जो हम यहां पे डालते हैं वह भी कप्डे का रगा के कैसे बनाते हैं अभी देखते हैं कि मास्क कैसे करते हैं मैंने जो आपको बताया था सेम होता है लंबाही और चोड़ाही 6 x 8 inches मैंने लिया था लास्टेम मेरा वीडियो में जाके देखिए आपको पता चल जाएगा अभी देखते हैं जो कप्डा हमने लिया है वो सिलाई कैसे करेंगे मैं हम सिर्फ दो तरफ में सिलाई किया था हम इसमें चारों तरफ से सिलाई डालेंगे बाद में मैंने जैसे बोला था उसमें फ्लीट्स लगा देंगे दोना तरफ सिर्च करके फ्लीट्स लगा देंगे अबी मैं अबी आपका ऐसा रेडी हो गया था अबी मैं अबी आपका ऐसा रेडी हो गया था अबी उसमें भी ऐसा रेडी था पर ए दोनों तरफ फिनिशिंग में था अब चारों तरफ ओपन है जैसे मैंने बताया था आपको दो पीस चाहिए होगा ऐसा वाला दो पीस चाहिए इस तरफ और इस तरफ फिनिशिंग देने के लिए चिक है आप इसे दो कप्डे दो पीस चाहिए होगा उसमें हम अपना साइट्स फिनिश कर लेंगे इसको जैसे मैंने बताया था लास्ट वीडियो में वैसे ही फिनिश करेंगे पहले कब नीचे करके स्टीच कर लेंगे और उसको ऐसे फोल्ड करके दोना साइट में तोड़ा फोल्ड कर लेंगे तोड़ा जो एक्स्ट्राम ने लिया था वो फोल्ड करके ऐसा और इससे फोल्ड करके इसको फिनिशिंग देने इससे फिनिशिंग देखेगा अभी इसे दुसरे साइड में भी करेंगे दो तरफ में रिडी हो गया है अभी हमें और एक खब्डा चाहिए होगा और एक इससा बड़ा पीस चाहिए होगा उसके लिए हम इसका लंबाई लेंध कितना है हो देखेंगे 8 इंचेस और दोनों तरफ 8 इंचेस आएगा 8 प्लेस 8 16 इंचेस हो जाएगा और हमारे एक गुलाई के लिए मने यहां से यहां तक जो जैसा यहां से यहां तक हमें 6 इंचेस चाहिए होगता है ठीक है so 8 प्लेस 8 16 इंचेस और 6 इस तरफ और 6 इस तरफ हमारे हो गया है टोटल 16 प्लेस 12 28 इंचेस का एक लंबा कपड़ा हमें चाहिए होगता है अभी देखता है इस कैसे से लाइटाते है हम फेले यहां सेंटर में शुरूर करेंगे इसको सेंटर में इसे स्टाइट करके तरने के बाद हमें 6 इंचेस का एक मार करना पड़ेगा एक मार करेंगे और तीन इंच में एक मार करने पड़ेगा उसके बाद हमें ऐसे उसे गुमा के यहां पर जो मार किया था सिक्स इंचेस पर वहां से फिर से सिलाई शुरू करेंगे जब इस तरफ आएंगे गेंड में तो फिर से स्टॉप करके जैसे उस तरफ में लियाता हमने उसी तरह इस तरफ में भी चेंच में एक मार करके फिर से उसको ऐसे गुमा के एक स्टिच लगाएंगे जो यहां पर आके जो जहां पर हमने शुरू किया था वहां पर आके एंड हो जाएंगे आपका ऐसे रेडी हो है पूरा एक राउंड में रेडी हो है अभी इसको फिर से फोल्ड करके हमें फिनिशिंग देना होगा हम एक फोल्ड और दूसर फोल्ड करके हमें फिनिशिंग देना होगा पूरे पूरे तरफ से भी ऐसे ही फोल्ड करके आएंगे हम जब यहां पर आएंगे तो दोनों तरफ से थोड़ा फोल्ड करके स्टिचिंग करना पड़ेगा थोड़ा आराम से किजिए इसे पूरे जगा में हमें स्टिचिंग करें आपका मास्क रेड़ी है इसे आप कौन से भी कलर में कर सकते हो आपकी डिजाइन के अनुसार कर सकते हो कुछ भी आपको जो आच्छे लगे हो इसे कर सकते हो ट्राइज जरूर किजिएगा यह एलस्चिक का है और यह कपटे का इसको मैंने लाज वीडियो में दिखा है ता और यह मैंने इस वीडियो में दिखा है ट्राइज कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए अब बेल आइकोन दबाने को मत बुलिएगा टेक केर, meet you next time